साथियों, PhadO OnlinE पर आपका स्वागत है। अब पढ़ना और याद रखना होगा आसान चित्रों और ट्रिक्स द्वारा सभी सरकारी नौकरियों की तैयारी के लिए एक बेहतरीन प्लेटफॉर्म। चलिए शुरू करते हैं।
कंप्यूटर का इतिहास कई हजारों वर्ष पुराना है और इसके आविष्कार के लिए किसी एक व्यक्ति को नहीं जाना जाता। यह एक बहुत ही लंबी और क्रमिक प्रक्रिया का हिस्सा है। कंप्यूटर का आविष्कार मनुष्य द्वारा गणना को तेज गति से किए जाने के सतत प्रयासों का परिणाम है। ऐसी गणनाएँ जिन्हें करने में मनुष्य मस्तिष्क को अधिक समय लगता है या करना आसान नहीं होता है, उन्हें कंप्यूटर सटीकता के साथ बहुत ही कम समय में हल कर देता है। समय के साथ-साथ इस यंत्र में कई तरह के बदलाव तथा सुधार किए गए, तब जाकर आधुनिक कंप्यूटर या मॉडर्न कंप्यूटर का निर्माण संभव हो सका। और आज के समय में कंप्यूटर की उपयोगिता से हम सभी परिचित हैं कि लगभग सभी क्षेत्रों में इसका उपयोग किया जा रहा है। कंप्यूटर की इसी बढ़ती उपयोगिता के कारण यह विषय बहुत महत्वपूर्ण है, जो कि लगभग सभी परीक्षाओं में पूछा जाता है। इसलिए जरूरी है कि हमें इस विषय की गहन समझ हो। साथियों, स्वागत करते हैं आपका आपके अपने YouTube channel PhadO OnlinE पर। तो चलिए शुरू करते हैं कंप्यूटर से परिचय एवं इसका विकास। कंप्यूटर एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक प्रोग्रामेबल डिवाइस है जो दिए गए निर्देशों, इंस्ट्रक्शंस के अनुसार कार्य करता है और डेटा का संग्रहण कर किसी सॉफ्टवेयर या प्रोग्राम की सहायता से डेटा को प्रोसेस कर उसका परिणाम आउटपुट पर प्रदर्शित करता है। कंप्यूटर शब्द अंग्रेजी के कंप्यूट शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है गणना करना। इसलिए इसे हिंदी में संगणक या अभिकलक यंत्र भी कहा जाता है और इसका आविष्कार गणनाएँ कैलकुलेशन करने के लिए हुआ था। कंप्यूटर बड़ी से बड़ी गणनाएँ कुछ ही क्षणों में, सेकंड्स में करने में सक्षम होता है। कंप्यूटर वर्ड को लैटिन वर्ड रोमन भाषा में कंप्यूटर से लिया माना जाता है। तो मुख्य तौर पर कंप्यूट शब्द का जो अर्थ होता है वह कैलकुलेशन, गणनाएँ करना होता है। कंप्यूटर को उसकी उपयोगिता के आधार पर परिभाषित किया गया है। यहाँ पर हम सी से कॉमनली, ओ से ऑपरेटेड, एम से मशीन, पी से पर्टिकुलरली, you से यूज्ड फॉर, टी से टेक्निकल, ई से एजुकेशन एंड are से रिसर्च। तो कंप्यूटर का जो फुल फॉर्म है वह है commonly operated machine particularly used for technical education and research. Computer hardware और सॉफ्टवेयर का संयोजन होता है जो कि डेटा को इंफॉर्मेशन में बदलता है। यहाँ पर हार्डवेयर कंप्यूटर का वह भाग होता है जिसे देखा और छुआ जा सकता है, जैसे मॉनिटर, कीबोर्ड, माउस, यह सभी हार्डवेयर होते हैं। और सॉफ्टवेयर एक प्रोग्राम होता है जिसमें इंस्ट्रक्शनों की सहायता से डेटा का संग्रहण होता है, जिसे छुआ नहीं जा सकता है, जैसे MS Office, MS Excel, Paint, यह सभी सॉफ्टवेयर के उदाहरण होते हैं। तो यहाँ पर कंप्यूटर की जो प्रणाली होती है, इसकी कार्य पद्धति होती है, वह बेसिकली इसमें इनपुट देना, उसे प्रोसेस करना और फिर उस प्रोसेस डेटा को आउटपुट के फॉर्म में देखना। तो इनपुट कंप्यूटर में डेटा या सूचना को भेजना इनपुट कहा जाता है, जो कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू द्वारा प्रोसेस किया जाता है। Processing central processing unit computer के निर्देशों को एग्जीक्यूट करता है और आउटपुट या उपयोगकर्ता को संशोधित डेटा उपलब्ध कराता है। स्टोरेज यह डेटा और प्रोग्राम को स्थायी रूप में स्टोर करता है। तो कंप्यूटर की कार्य प्रणाली का पहला पार्ट होता है डेटा को इनपुट करना, जो कि कीबोर्ड के माध्यम से किया जाता है। उसके बाद उस डेटा को प्रोसेस किया जाता है। यह कार्य सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट सीपीयू द्वारा किया जाता है। यह जो प्रोसेस डेटा है, यह आउटपुट के फॉर्म में मॉनिटर पर देख सकते हैं। यह डेटा प्रोसेस होने के बाद किसी इंफॉर्मेशन में बदल जाता है और इस इंफॉर्मेशन को, इस डेटा को हम किसी स्टोरेज डिवाइस, जिसे हम हार्ड डिस्क कहते हैं, उसमें स्टोर किया जा सकता है। कंप्यूटर के विकास में महत्वपूर्ण योगदान देने के कारण चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का पिता, फादर ऑफ कंप्यूटर कहा जाता है। चार्ल्स बैबेज कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में गणित के अध्यापक थे और उन्होंने 1834 1834 में एनालिटिकल इंजन का निर्माण किया था। 2 दिसंबर प्रतिवर्ष विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कंप्यूटर लिटरेसी डे के रूप में मनाया जाता है। आधुनिक कंप्यूटर के जनक एलन ट्यूरिंग को कहा जाता है। महत्वपूर्ण है, आधुनिक कंप्यूटर के जनक एलन ट्यूरिंग हैं और जो पहले कंप्यूटर आर्किटेक्चर की जो अवधारणा दी थी, जो आज भी कंप्यूटर में इस्तेमाल होता है, वह जॉन वॉन न्यूमैन द्वारा 1948 में प्रस्तुत किया गया था। सिद्धार्थ भारत में निर्मित पहला पर्सनल कंप्यूटर था। तो चलिए अब जानते हैं कंप्यूटर का विकास कहाँ से प्रारंभ हुआ। तो सबसे पहली गणना करने की जो मशीन है वह अबेकस थी। अबेकस का जो फुल फॉर्म है वह abundant beads addition calculation utility system. Abacus, इसका आविष्कार लगभग 5000 वर्ष पूर्व हुआ था। इसके आविष्कार का श्रेय चाइना को दिया जाता है और यह गणना करने के लिए सबसे पहला एवं सरल यंत्र था, जो कि लकड़ी का एक आयताकार ढांचा होता था और इसके अंदर तारों के फ्रेम लगा होता है। इस फ्रेम के दो भाग होते हैं, यह दो भाग में बटा हुआ है, ये ऊपर वाला भाग है और ये नीचे वाला भाग है। जो छोटा भाग है उसको हेवन, ये छोटा भाग है इसको हेवन तथा दूसरे बड़े भाग को अर्थ, ये बड़ा भाग है इसको अर्थ कहा जाता है। इसमें एक तार के प्रत्येक तार में दो बीड़ होती हैं। ये दो बीड़ होती हैं ऊपर वाले भाग में तथा दूसरे भाग में प्रत्येक तार में पाँच बीड़ होती हैं। तो ये दूसरा भाग है जिसमें प्रत्येक तार में पाँच बीड़ या मोती होते हैं। इसमें हॉरिजॉन्टल तारों में गोलाकार मोतियों को, बीड्स को, मोतियों को ऊपर नीचे करने की प्रक्रिया के द्वारा गणना की जाती थी। इसे जोड़ने व घटाने के लिए प्रयोग किया जाता था। नेपियर बोन्स। नेपियर बोन्स का आविष्कार जॉन नेपियर, स्कॉटिश गणितज्ञ, स्कॉटलैंड में 1617 ईस्वी में किया गया था। यह एक मैकेनिकल गणना करने की डिवाइस है। नेपियर बोन्स हड्डियों, हाथी दांत या धातु से बनी छड़ें होती थी, जिन पर रो और कॉलम में नंबर उकेरे लिखे गए थे और इन्हीं की मदद से गणना की जाती थी। इसमें 10 आयताकार पट्टियाँ पर 0 से 9 तक पहाड़े इस प्रकार लिखे होते हैं। एक पट्टी के दहाई के अंक दूसरी पट्टी के इकाई के पास आ जाते थे। इसमें गणना के लिए प्रयोग में आने वाली प्रौद्योगिकी को रैप्डोलोगिया कहते हैं। इसमें गणना अत्यंत शीघ्रता पूर्व की जा सकती थी और गणनात्मक परिणाम को ग्राफिकल संरचना द्वारा दर्शाया भी जा सकता था। नेपियर बोन्स के इस्तेमाल से केवल गुना या भाग किया जा सकता है। स्लाइड रूल। स्लाइड रूल एक यांत्रिक एनालॉग कंप्यूटर है। इसका आविष्कार विलियम ऑटरेड जर्मनी में लगभग 1620 या 1622 के मध्य में हुआ था और इसमें दो विशेष प्रकार की चयनित पट्टियाँ होती थी, जिन्हें बराबर में रखकर आगे पीछे सरकाकर लघुगणक की क्रिया संपन्न होती थी। पट्टियों पर चिन्ह इस प्रकार होते थे कि किसी संख्या के शून्य वाले चिन्ह से वास्तविक दूरी उस संख्या के किसी साझा आधार पर लघुगणक के समानुपाती होती थी। यह लघुगणक विधि के आधार पर सरलता से गणनाएँ कर सकता था। उपयोग मुख्य रूप से गुणा और भाग करने के लिए किया जाता था। पास्कलाइन या संख्यात्मक पहिया कैलकुलेटर, मैकेनिकल डिजिटल कंप्यूटर, इसका आविष्कार फ्रांस में गणितज्ञ व भौतिक शास्त्री ब्लेज पास्कल ने 1642 1642 ईस्वी में किया था। यह सबसे पहली मैकेनिकल एडिंग मशीन है।
ऐड करने की, संख्याओं को ऐड करने की machine. First mechanical calculating machine, क्योंकि यह मशीन केवल जोड़ या घटा कर सकती थी। यह मशीन ओडोमीटर एवं घड़ी के सिद्धांत पर कार्य करती थी। इस मशीन में कई दांतेदार चक्र और पुराने टेलीफोन की तरह घुमाने वाले डायल होते थे, जिन पर ज़ीरो से नौ तक संख्या अंकित होती थी। इस तरीके के दांतेदार चक्र या गियर होते थे। यह पीतल आयताकार बॉक्स, उसमें आठ चलने वाली पहिए शामिल थे। ये देख सकते हैं आप, ये आठ चलने वाले पहिए थे। इसमें प्रत्येक पहिए के आसपास ज़ीरो से नौ नंबर तक डिस्प्ले होते थे, जिसमें पहिए को घुमाकर के टास्क को परफॉर्म किया जाता था। इन पहियों को घुमाकर टास्क को परफॉर्म किया जाता था। तो चलिए जानते हैं कैसे इसको करते थे। तो इस मशीन में एक 10 दांतों वाली रिचिट गियर का प्रयोग किया गया है। इस तरीके से 10 दांतों वाली एक रिचिट गियर का प्रयोग किया गया है। पहले इकाई वाले रिचिट गियर का 10 अंकों का एक चक्र पूरा हो जाने पर दहाई वाले रिचिट गियर का एक दांत आगे बढ़ता था। तो एक रिचिट गियर इकाई वाले अंक के लिए होता था और दूसरा रिचिट गियर दहाई वाले अंक के लिए होता था। जब पहले इकाई वाले रिचिट गियर का 10 अंकों का एक चक्र पूरा हो जाता था, तब दहाई वाले रिचिट गियर का एक दांत आगे बढ़ जाता था। इस प्रकार दहाई वाले रिचिट गियर का 10 दांतों का एक चक्र पूरा होने पर सेकंड वाले रिचिट गियर का एक दांत आगे बढ़ता था। यह रिचिट गियर हाथ से घुमाए जाने वाले पहियों की सहायता से चलाए जाते थे। इसे संख्याओं को जोड़ने और घटाने के लिए प्रयोग किया जाता था। अगली कैलकुलेटिंग मशीन है लेबनिज मैकेनिकल कैलकुलेटर। लेबनिज का यांत्रिक कैलकुलेटर, डिजिटल मैकेनिकल कैलकुलेटर 1673 ईस्वी को गॉटफ्राइड विलियम वॉन लेबनिज, जो कि जर्मनी से थे, उन्होंने पास्कलिन मशीन में सुधार करते हुए एक ऐसी मशीन बनाई जो कि गुणा भी कर सकती थी। इस मशीन को लेबनिज की रेकनिंग मशीन भी कहा जाता है। यह मशीन जोड़ व घटाव के साथ साथ गुणा व भाग भी कर सकती थी। यह कार स्कूटर के स्पीडोमीटर में प्रयुक्त की जाती है। यह है जैकर्ड लूम। जैकर्ड लूम, इसका आविष्कार जोसेफ मैरी जैकर्ड फ्रांस में 1801 में इसे बनाया था। यह एक ऐसी बुनाई मशीन थी जिसमें बुनाई के डिज़ाइन डालने के लिए छिद्र किए हुए कार्डों, जिन्हें पंच कार्ड कहा जाता है, पंच कार्ड्स का इस्तेमाल कर कपड़ों को डिज़ाइन दिया जाता था। इसका प्रयोग कपड़े बुनने के लिए किया जाता था। इसमें पंच कार्ड का उपयोग कर कपड़ों में विभिन्न पैटर्न्स के डिज़ाइन दिए जा सकते थे।
और एक बार जब ऑपरेटर पंच कार्ड्स को लूम में फिट कर देता है, उसके बाद लूम स्वतः ही कपड़ों में पैटर्न को डिज़ाइन करने लगेगा। तो ये पंच कार्ड, इस तरह के पंच कार्ड होते थे जो कि छिद्र किए हुए होते थे, जो कि कपड़ों में एक तरह का डिज़ाइन देने के लिए इस्तेमाल किए जाते थे। अगली मशीन है डिफरेंस इंजन। डिफरेंस इंजन का आविष्कार चार्ल्स बेबेज कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में, वह गणित के प्रोफेसर थे, उन्होंने 1822 ईस्वी में किया था। इस मशीन में शाफ्ट तथा गियर लगे होते थे तथा यह मशीन भाप के द्वारा संचालित होती थी, जो आकार में काफ़ी बड़ी थी और प्रोग्राम को स्टोर करने में तथा गणना करने के साथ ही परिणाम को प्रिंट मुद्रित करने में भी सक्षम थी। इस इंजन की सहायता से डिफरेंशियल इक्वेशंस, एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस एवं सांख्यिक तालिकाओं की गणना 20 अंकों तक शुद्धता से की जा सकती थी। इसका उपयोग डाक, बीमा, रेल में किया जाता था और इसी के साथ कंप्यूटर की वास्तविक शुरुआत हुई, जिसके बारे में आज हम जानते हैं। चार्ल्स बेबेज ने डिफरेंस इंजन की सफलता से प्रेरित होकर चार्ल्स बेबेज ने एक ऐसी कैलकुलेटिंग डिवाइस की परिकल्पना की जिसमें उसकी एक आर्टिफिशियल मेमोरी, कृत्रिम स्मृति हो एवं दिए गए प्रोग्राम के अनुसार कैलकुलेशन करे। इस डिवाइस को उन्होंने बेबेज एनालिटिकल इंजन का नाम दिया। तो चलिए जानते हैं बेबेज एनालिटिकल इंजन के बारे में। एनालिटिकल इंजन, इसका आविष्कार भी चार्ल्स बेबेज ने 1833 ईस्वी में किया था और इस मशीन के पाँच मुख्य भाग थे। इनपुट, स्टोर जिसे मेमोरी कहते थे, मिल जिसे प्रोसेसर कहते थे, कंट्रोल एवं आउटपुट। बेबेज का यह एनालिटिकल इंजन आधुनिक कंप्यूटर का आधार बना। महत्वपूर्ण है कि इस एनालिटिकल इंजन के आविष्कार के साथ ही आधुनिक कंप्यूटर के आधार की परिकल्पना की गई और यही कारण है कि चार्ल्स बेबेज को कंप्यूटर का जनक कहा जाता है। इसके अंदर जो मिल एवं कंट्रोल इकाई होती है, वह निर्देशों को किसी भी क्रम में प्रोसेस कर आउटपुट परिणाम प्रस्तुत कर देती थी। यह एक मैकेनिकल मशीन थी और इसका प्रयोग सभी गणितीय क्रियाओं को करने में किया जाता था। यह पंच कार्डों द्वारा संग्रहित स्टोर्ड निर्देशों के समूह द्वारा निर्देशित होकर कार्य करती थी। पंच कार्ड एक कठोर कागज़ का टुकड़ा होता था जिसमें फिक्स जगह पर छेद होते थे और यह डिजिटल डेटा का संग्रह करते थे। इस मशीन में निर्देशों इंस्ट्रक्शंस को संग्रहित करने की क्षमता थी और इसके द्वारा स्वचालित रूप से परिणाम भी छापे जा सकते थे। एनालिटिकल इंजन को पूर्ण कराने में एडा अगस्ता की एक महत्वपूर्ण भूमिका थी। एडा अगस्ता जो प्रसिद्ध कवि लॉर्ड बायरन की पुत्री थी, उन्होंने बेबेज के इस एनालिटिकल इंजन में गणना के निर्देशों को विकसित करने में मदद की थी। एडा अगस्टा ने एनालिटिकल इंजन में प्रथम प्रोग्राम बना के डाला। तो प्रोग्रामिंग का जो पार्ट है इस मशीन के लिए वह एडा अगस्टा ने किया था। चार्ल्स को जिस प्रकार कंप्यूटर विज्ञान का जनक होने का गौरव प्राप्त है, उसी प्रकार विश्व में एडा अगस्टा को पहले प्रोग्रामर होने का श्रेय जाता है। एडा अगस्टा को सम्मानित करने के उद्देश्य से एक प्रोग्रामिंग भाषा का नाम एडा रखा गया। टेबुलेटिंग मशीन या इलेक्ट्रोमैकेनिकल टेबुलेटिंग मशीन एक इलेक्ट्रोमैकेनिकल मशीन थी। इसका आविष्कार हरमन हॉलरिथ ने 1880 1880 ईस्वी में किया था। हरमन हॉलेरिथ अमेरिकन जनसंख्या ब्यूरो में काम करते थे। इस मशीन में पंच कार्डों की सहायता से आंकड़ों को संग्रहित स्टोर किया जाता था। इन पंच कार्डों को एक एक करके मशीन पर रखा जाता था। टेबुलेटिंग मशीन पर लगी सुइयां इन कार्ड से आंकड़ों को पढ़ने का कार्य करती थी। जब सुइयां कार्ड पर बने छिद्रों से आर पार हो जाती थी तो वह कार्ड के नीचे रखे पारे को छू जाती थी। पारा मरकरी। मरकरी को जब छू जाती थी, जिसके कारण इलेक्ट्रिकल सर्किट पूरा हो जाता था और इस तरीके से यह मशीन डेटा को स्टोर कर, संग्रहित कर कार्य करती थी। इस मशीन का सफलतापूर्वक प्रयोग 1890 में अमेरिका की जनगणना में किया गया था और इस मशीन की सहायता से जनगणना का जो कार्य सात वर्षों में पूरा हो पाता था, वह मात्र तीन वर्षों में पूरा होने लगा। टेबुलेटिंग मशीन की सफलता को देखते हुए 1896 में हॉलेरिथ ने टेबुलेटिंग मशीन कंपनी बनाई, जो पंच कार्ड यंत्र का उत्पादन करती थी, जो कि एक स्टोरेज कार्ड था, जो कि डेटा को संग्रहित करता था और 1911 तक इसमें कई कंपनियाँ जुड़ गईं। इन सभी कंपनियों के समूह को कंप्यूटर टेबुलेटिंग रिकॉर्ड कंपनी नाम दिया गया और सन 1924 में इस कंपनी का नाम IBM corporation international business machine रखा गया। हार्डवेयर के क्षेत्र में जो सबसे बड़ा नाम है, वह इंटरनेशनल बिज़नेस मशीन का नाम है। उसकी नींव 1924 में टेबुलेटिंग मशीन के द्वारा ही रखी गई थी, जो कि हार्डवेयर के क्षेत्र में एक बहुत बड़ा नाम है। और महत्वपूर्ण भी है कि IBM corporation international business machine 1924 में बनाई गई थी। मार्क वन। मार्क वन इसका आविष्कार Howard Aiken, Howard A Aiken ने 1937 या 1934 के बीच में बनाया था और यह विश्व का प्रथम पूर्ण स्वचालित विद्युत यांत्रिक इलेक्ट्रोमैकेनिकल गणना यंत्र था। इसमें इंटरलॉकिंग पैनल के छोटे ग्लास, काउंटर, स्विच और नियंत्रण सर्किट होते थे। डेटा मैनुअल रूप से एंटर किया जाता था। संचयन के लिए मैग्नेटिक ड्रम प्रयोग किए जाते थे। तो स्टोरेज के लिए, मेमोरी स्टोरेज के लिए मैग्नेटिक ड्रम इस्तेमाल में होते थे और इसका प्रयोग गणनाएँ करने में किया जाता था। यह विश्व का पहला इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर था। इस कंप्यूटर की सहायता से सभी तरह की अंक गणितीय गणनाएँ की जा सकती थी। साथ ही लॉगरिथमिक एवं ट्रिग्नोमेट्री की गणनाएँ करना भी संभव हो पाया था। हार्वर्ड मार्क फ़र्स्ट को ही आईबीएम का ASCC automatic sequence controlled calculator के नाम से भी जाना जाता है। तो इस हार्वर्ड मार्क फ़र्स्ट का जो दूसरा नाम है, वह ऑटोमेटिक सीक्वेंस कंट्रोल कैलकुलेटर है। ABC Atanasoff Berry computer ABC 1939-1942 के बीच में बनाया गया था। एटनोसोफ ने एक इलेक्ट्रॉनिक मशीन को विकसित किया था, जिसका नाम एबीसी रखा गया था। एबीसी एटनसॉफ बेरी कंप्यूटर का संक्षिप्त रूप है। आमतौर पर यह माना है कि यह पहला इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था, फ़र्स्ट इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था। इसमें पहली बार इलेक्ट्रोमैकेनिकल रिलेज के बजाय वैक्यूम ट्यूब्स का इस्तेमाल किया गया था और वैक्यूम ट्यूब्स के इस्तेमाल से कंप्यूटर के क्षेत्र में बहुत बड़ा बदलाव होना शुरू हो गया था। ENIAC electronic numerical integrator and calculator, इसका आविष्कार JP Eckert, John P Eckert और John Mauchly, John W Mauchly ने इनिक का आविष्कार 1946 में इसे पूरा बनाकर तैयार किया था। और यह 20 एक्यूमुलेटर्स का एक संयोजन है और इसमें 18,000 वैक्यूम ट्यूब लगी थी, जो कि वन लाख एटी थाउज़ेंड, एक लाख अस्सी हजार वॉट्स ऑफ़ इलेक्ट्रिकल पावर की खपत करता था। और यह पहला डिजिटल कंप्यूटर था। इसका प्रयोग private firm, engineering research association और आईबीएम में किया गया था। वैसे तो एबीसी कंप्यूटर पहला डिजिटल कंप्यूटर था, लेकिन इस क्षेत्र के लोग अभी भी इनिक को पहला डिजिटल कंप्यूटर मानते हैं। तो अगर परीक्षा में पहला डिजिटल कंप्यूटर पूछा जाता है तो उसका सही जवाब इनिक होगा। इनिक कंप्यूटर काफी विशालकाय था। जब यह बनकर तैयार हुआ तब मीडिया ने इसे एक बड़े दिमाग का नाम देकर अखबारों में छापा था। EDSAC, electronic delay storage automatic calculator, EDSAC, इसका आविष्कार मॉरिस विल्कस ने 1949 में किया था और यह पहला प्रोग्राम संग्रहित डिजिटल कंप्यूटर था।
जिसमें प्रोग्रामिंग का इस्तेमाल किया गया था। यह वर्गों के पहाड़ों की गणना कर सकता था। यह मरकरी डिले लाइनस का प्रयोग मेमोरी और वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग लॉजिक के लिए करता था। 1950 में एम वी विल्कस और व्हीलर ने जीन आवृत्तियों, जीन फ्रीक्वेंसी से संबंधित डिफरेंशियल समीकरण को हल करने के लिए एडसेक का इस्तेमाल किया था। 1951 में मिलर और व्हीलर ने एक 79 अंकों का प्राइम नंबर की खोज करने के लिए एडसेक का इस्तेमाल किया था। EDVAC electronic discrete variable automatic computer, इसका आविष्कार जॉन वॉन न्यूमैन ने 1950 में किया था। जॉन वॉन न्यूमैन ने ही आधुनिक कंप्यूटर आर्किटेक्चर की अवधारणा दी थी। तो इस पर प्रश्न बन जाता है कि आधुनिक कंप्यूटर आर्किटेक्चर की अवधारणा किसने दी थी? वह जॉन वॉन न्यूमैन थे, जिसका इस्तेमाल वर्तमान के कंप्यूटर में भी होता है। जॉन वॉन न्यूमैन ने 1950 में एडवैक को संचालित किया था और यह 30 टन बड़ा 100 फीट चौड़ा यह गणनाएँ करने के काम में आता था। यह पहला कंप्यूटर था जिसमें प्रोग्राम के साथ उसके डेटा भी स्टोर होते थे। इसी में बाइनरी लैंग्वेज का कॉन्सेप्ट पहली बार उपयोग में आया था। आधुनिक कंप्यूटर के विकास में वॉन न्यूमैन ने सर्वाधिक योगदान दिया है। UNIVAC, universal automatic computer. UNIVAC का आविष्कार जे प्रेस्पर एकर्ट और जॉन मॉचली ने 1951 में किया था, जिसे कि पहला कमर्शियल डिजिटल कंप्यूटर जिसका उत्पादन जनरल इलेक्ट्रिक कॉरपोरेशन नाम की कंपनी ने किया था, जो बाजार में बिका था और जनगणना ब्यूरो में स्थापित किया गया था। यह इनपुट व आउटपुट की समस्याओं को अति शीघ्र हल करता था। सामान्य उद्देश्य के लिए प्रयोग किए जाने वाला यह एक प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर था। यह संख्याकी, स्टैटिक्स और शाब्दिक वर्ड्स दोनों प्रकार के डेटा को संसाधित करता था। यह मैग्नेटिक टेप का प्रयोग इनपुट और आउटपुट के लिए करता था। इसका प्रयोग वाणिज्यिक इस्तेमाल के लिए किया जाता था। तो साथियों, आज हम जिस कंप्यूटर से परिचित हैं उस तक पहुँचने में वैज्ञानिकों द्वारा रिसर्च अनुसंधान की एक लंबी प्रक्रिया रही है। तो उम्मीद करते हैं आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। कमेंट कर जरूर बताएँ। परीक्षाओं की तैयारी के साथ-साथ अपना ज्ञान बढ़ाने के लिए बने रहें हमारे साथ। धन्यवाद।
साथियों प्लीज ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन पे क्लिक करें जिससे आपकी कोई क्लास मिस न हो।
PhadO OnlinE आपका बहुत बहुत धन्यवाद।